Hello students, myself Rekha Yadav. Now we are starting study our seventh chapter. The name of the name of chapter food for plants and animals. तो स्टूडेंट्स हम एनिमल्स जानवरों और प्लांट्स जो पेड़ पौधे होते हैं उनके भोजन के बारे में इस चैप्टर में स्टडी करेंगे। Let's start. First है warm up find out the name names of pet domestic and wild. तो पेट मीन्स क्या होता है? पालतू। डोमेस्टिक मीन्स जो घरेलू हमारे घर घर के आसपास जो जानवर होते हैं, जो चीज़ें होती हैं, उन्हें डोमेस्टिक बोलते हैं। एंड वाइल्ड वाइल्ड जो जंगली जानवर होते हैं उन्हें वाइल्ड एनिमल्स बोला जाता है। In the word given below तो हमें कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, उनसे हमें ये फाइंड आउट करना है, इन इनसे स्पेलिंग बनानी है। Then write them down in the correct columns. और जो कॉलम्स दिया हुआ है इसमें हमें जिस भी कैटेगरी के जो हमें तीनों कैटेगरीज दी हुई हैं, डोमेस्टिक, पेट्स एंड वाइल्ड, उन उनकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर नोट करना है। तो हमने नोट कर दिया है, आप सभी भी नोट कर लेंगे और ये सर्कल भी कर लेंगे। फर्स्ट है copy the names in the correct columns. तो आपको ये कॉपी करना है। इतने सारे हमने बहुत ज़्यादा ढूंढ लिए थे, आप थ्री थ्री हमें नोट करने हैं। तो फर्स्ट हमारा है डोमेस्टिक। डोमेस्टिक कौन से होते हैं? घरेलू जानवर। तो इसमें काऊ आ जाएगा, गॉट आ जाएगा और हैन आ जाएगा। तो ये सभी हमारे घर के जो एनिमल होते हैं, जानवर होते हैं, वो होते हैं। तो काऊ मीन्स क्या होता है? गाय। गॉट मीन्स बकरी और हैन मीन्स मुर्गी। ओके, नेक्स्ट है पेट्स। नेक्स्ट है पेट्स। पेट्स मीन्स पालतू। तो डॉग, कैट एंड हॉर्स, ये हम पालतू जानवर होते हैं, इन्हें हम एज अ पेट रखते हैं हमारे घरों में, dog, cat and horse. Next है वाइल्ड एनिमल्स। जंगली जानवर कौन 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 से हैं? तो हमें जो ऊपर स्पेलिंग ढूंढनी है, हमने जो वर्ड्स दिए हुए हैं उनके अकॉर्डिंग हमने कुछ वाइल्ड एनिमल निकाले हैं। उनमें ईगल है। ईगल एक टाइप का पंछी होता है जो कि वाइल्ड होता है, जंगली होता है, तो इसमें ईगल कर देंगे। क्रो मीन्स कौवा और डक मीन्स बतख। तो ये आपको नोट कर देना है। Next, animals looks very different from each others. तो एनिमल्स जो जानवर होते हैं वो कैसे दिखते हैं? एक दूसरे से अलग अलग दिखते हैं। डिफरेंट मीन्स अलग अलग दिखते हैं। वेरी डिफरेंट फ्रॉम बहुत ही अलग दिखते हैं एक दूसरे से। They also eat a variety of different things, और वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप का फूड लेते हैं। वो जैसे डिफरेंट दिखते हैं, अलग अलग दिखते हैं, वैसे ही अलग अलग प्रकार का भोजन भी करते हैं।
हेडिंग दी हुई है फीडिंग हैबिट्स ऑफ एनिमल्स। तो फीडिंग हैबिट्स ऑफ एनिमल्स वाली जो हेडिंग है, फीडिंग मीन्स जो एनिमल्स हैं वो क्या खाते हैं उसके बारे में हम जानेंगे। Even in a forest different animals feed on different types of food. तो जब जंगल में हम देखते हैं, इवन इन अ फॉरेस्ट, एक फॉरेस्ट में, एक जंगल में different animals feed on different types of food. तो अलग-अलग जो जानवर होते हैं वो अलग-अलग प्रकार के भोजन करते हैं। Animals like deer, cows, horses, giraffes, zebra, goats and sheep feed only, uh, only on plants matter. तो ये सभी जो, अ, एनिमल्स होते हैं, deer, cow, horses, giraffes, zebras, goat and sheeps feed only on plants matter. तो ये केवल पौधे खाते हैं, पेड़ पौधे खाते हैं। This animals are herbivorous. तो ये एनिमल क्या होते हैं, हार्बीवोरस होते हैं। जो केवल प्लांट्स को ईट करें वो हार्बीवोरस होते हैं। नेक्स्ट है some animals are flesh eater, flesh eating and feed on the meat of other animals. तो कुछ फ्लैश ईटर होते हैं, फ्लैश मीन्स मांस खाने वाले। तो फ्लैश ईटर, अ, जो, अ, एनिमल होते हैं वो दूसरे जानवरों को खाते हैं। Lions, tiger and wolves generally feed on the flesh of other animals like deer, antelopes and zebra that live in the forest. तो जो जानवर फॉरेस्ट में रहते हैं लाइक डियर मीन्स हिरन और जेब्रा, उन्हें वो खा जाते हैं। फ्लैश ईटर जो होते हैं, मांस खाने, मांसाहारी जिन्हें बोल सकते हैं, वो जानवर उन्हें खा जाते हैं, उनका शिकार कर लेते हैं। नेक्स्ट है these animals are carnivorous. तो इन्हें क्या कहेंगे, जो फ्लैश ईटर हैं, मांस खाते हैं, उन्हें कार्निवोरस कहेंगे, मांसाहारी कहेंगे। और जो केवल प्लांट खाते हैं उन्हें क्या कहते हैं, हार्बीवोरस मीन्स शाकाहारी।
नेक्स्ट है they hunt and kill other animals for food. तो वे दूसरे एनिमल को मार देते हैं जो कार्निवोरस होते हैं, फ्लैश ईटर होते हैं, वो उन्हें हंट कर देते हैं, शिकार कर लेते हैं और किल मीन्स मार देते हैं एनिमल्स फॉर फूड, भोजन के लिए उन्हें मार देते हैं, उनका शिकार कर लेते हैं। They are also known as predator predatory animals. तो इन्हें प्रीडेटरी एनिमल्स भी कहा जाता है। ओके, तो इन्हें कार्निवोरस भी कहते हैं और प्रीडेटरी एनिमल्स भी कहते हैं। Some animals like hyenas and vultures feed on the leftover flesh of creatures killed by other animals. Some animals like hyenas or vultures feed on the leftover flesh of creature killed by other animals. तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, जो वल्चर होते हैं मीन्स गिद्ध या फिर ऐसे पक्षी और हाइना हाइनास जो कि किसी दूसरे के शिकार को, शिकार का जो बच जाता है उसे खाते हैं। जैसे किसी लॉयन ने किसी जानवर का शिकार किया और उसे उसने खाकर जो जो भी बचा कुचा छोड़ दिया उसने बाद में, तो जो बचा हुआ है वो कौन खा जाएगा, गिद्ध खा जाएगा और हाइनास खा जाएगा। तो ऐसे एनिमल्स को क्या कहते हैं, these animals are scavengers, क्योंकि ये खुद का शिकार खुद नहीं करते हैं और जो मरे डीथ एनिमल्स होते हैं, मरे हुए एनिमल्स होते हैं, उन्हें खा जाते हैं। स्कैम इन्हें का क्या कहेंगे, इनको कहते हैं स्कैवेंजर्स। ओके, स्कैवेंजर्स। नेक्स्ट है animals like bear, monkeys and crows eat both flesh as well as plants matter. तो ये कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं, बियर भालू, मंकी मीन्स जो बंदर होता है और क्रोस मीन्स कौवे, जो कि फ्लैश भी खाते हैं और प्लांट्स भी खाते हैं। These animals are omnivorous. तो ये ओमनीवोरस कहे जाएंगे क्योंकि ये दोनों खाते हैं, फ्लैश भी खाते हैं और प्लांट्स भी। Humans beings are also omnivorous. तो हम सभी भी कैसे हैं, ओमनीवोरस हैं। नेक्स्ट है food for pets and domestic animals. तो जो हमारे पालतू और घरेलू जानवर होते हैं उनके लिए क्या-क्या भोजन होता है, उनका भोजन कैसा होता है वो देखेंगे हम इसमें। Domestic animals and pet Pets can not hunt for their own food. तो जो पेट एनिमल्स होते हैं, पालतू जानवर होते हैं, वो खुद के भोजन के लिए शिकार नहीं करते हैं। We have to give them clean and healthy food. और हमें उन्हें कैसा साफ़ सुथरा भोजन देना चाहिए। हम लोग उन्हें देते हैं, जो ह्यूमन बीइंग होता है, होते हैं मनुष्य, उनको देते हैं। आप सभी भी देते होंगे, आपके आसपास जो डॉगीज़ होते हैं या फिर आपने कोई पेट रखा हो, पालतू जानवर रखा हो, तो आप उसको साफ़ सुथरा और हेल्थी खाना दोगे। They must be feed regularly. और उन्हें रोज़ रोज़ खाना आवश्यक होता है, उन्हें रोज़ रोज़ खाना देना पड़ता है। नेक्स्ट है dogs feed meat, eggs and even rice और ब्रेड। तो डॉग क्या क्या खाता है? मीट खाता है, मांस खाता है, अंडे खाता है और राइस और ब्रेड भी खाता है। नेक्स्ट है cats eat fish, eggs and milk. तो कैट क्या खाती है, बिल्ली क्या खाती है? फ़िश खाती है, मछली खाती है, अंडे खाती है और दूध पीती है। Parrot eat ripe fruits such as guava, mangoes and chilli chillies. तो पैरोट जो होता है, तोता होता है, वो क्या खाता है? पके, जो हमारे पके हुए, रिप मीन्स पके हुए फ्रूट्स खाता है, पूरी तरीके से अच्छे से पके हों वो फ्रूट्स खाता है। लाइक गुआवा मीन्स जो अमरूद का फल होता है अमरूद, मैंगो मीन्स आम और चिलीज मीन्स हरी हरी मिर्चियाँ। तो ये पैरोट को बहुत पसंद होती हैं। पिजन ईट ग्रेन्स। और पिजन क्या खाता है? अनाज खाती है। Fish are given fish food. तो जो फिशेज होती हैं उन्हें फ़िश फूड दिया जाता है। नेक्स्ट है domestic animals like cow, bulls, buffalo, goat and sheeps eat similar food. और जो डोमेस्टिक घरेलू जानवर होते हैं, गाय बकरी, जो भी हमारे गाय बकरी भैंस भेड़ ये हम रखते हैं, तो वो भी कैसे सिमिलर फूड खाते हैं, ऐसे ही फूड खाते हैं। These animals are allowed to graze in meat meadows and field where they eat grass and small plants. तो इन्हें हम जो स्मॉल प्लांट्स होते हैं और घास होते हैं वो खिलाते हैं, जो हमारे डोमेस्टिक एनिमल्स होते हैं। They are also fed hay, oil cakes, grains and vegetables wastage from the kitchen. तो इन्हें हम जो हे हो, फेड हे मीन्स जो उनका एक फूड आता है जो मार्केट में मिलता है, वो ऑयल केक्स और ग्रेन्स मीन्स अनाज भी खिलाते हैं। और जो वेजिटेबल वेस्ट होता है, जो हमारा सब्जियों का कचरा होता है जो किचन से निकलता है, वो भी हम इन्हें खिला सकते हैं। जो हमारे डोमेस्टिक काऊ, बफेलो, गॉट्स और सीप जो हमारे डोमेस्टिक एनिमल्स हैं, उन्हें हम ये सब खिला सकते हैं। नेक्स्ट हेडिंग है animals in our neighbourhood. Means neighbourhood means क्या होता है? हमारे अड़ोस पड़ोस के जो जानवर हैं उनके बारे में जानेंगे। Some time dogs and cats roam about and live in our neighbourhood. तो कभी-कभी हम देखते हैं कि जो डॉग होते हैं वो स्ट्रीट डॉग्स हो सकते हैं, गलियों में रहने वाले, एंड कैट्स ये क्या करते हैं, रोम मीन्स घूमते रहते हैं, about and live in our neighbourhood, और हमारे अड़ोस पड़ोस में रहते हैं, आसपास रहते हैं। They look for their own food just like animals in the wild. तो वो वाइल्ड एनिमल की तरह अपना भोजन नहीं ढूंढ सक, वो ढूंढते हैं। ढूंढते हुए आपने देखा होगा कि जैसे वाइल्ड एनिमल्स अपने एनिमल जो अपने लिए फूड ढूंढते हैं, उनका हंट करते हैं, मीन्स उनको शिकार करते हैं, वैसे ही कैट डॉग भी आपको हंट करते हुए, जैसे कि जो चूहा होता है, रैबिट होता है, उसका हंट करती है जो कैट है, और कैट को डॉग करता है। They eat from the neighbourhood garbage dumps, और जो गार्बेज में जो कचरा होता है उसमें हम फेंक देते हैं, वो चीज़ें खाते हैं। We should be careful because such animals spread diseases. तो हमें केयरफुली अच्छा भोजन उन्हें देना चाहिए। जो स्ट्रीट स्ट्रीट डॉग और कैट होते हैं उन्हें हमें अच्छा भोजन दे देना चाहिए, जिससे कि वो डिसीज़ ना होने। तो उन्हें डिसीज़ हो जाती हैं क्योंकि वो गार्बेज का गार्बेज डम्प्ड फूड खा खा लेते हैं। We should not treat these animals badly. उन्हें हमें कैसे ट्रीट नहीं करना है, बैडली बुरी तरीके से ट्रीट नहीं करना है। Some time birds will nest, तो कभी कभी जो बर्ड्स होती हैं वो घोंसला बनाती हैं, नेस्ट बनाती हैं, and lay eggs in trees around us, और हमारे घर के आसपास जो ट्रीज़ होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, उन पर वो घोंसला बनाती हैं और उस पर अंडे रखती हैं। We should not steal the eggs और डिस्टर्ब the birds. तो हमें उन अंडों को क्या नहीं करना है, स्टील नहीं करना है, उठाना भी नहीं है और तोड़ना भी नहीं है। और जो बर्ड्स हैं, पक्षी हैं, उन्हें परेशान नहीं करना है, डिस्टर्ब नहीं करना है। नेक्स्ट है ईटिंग हैबिट्स ऑफ एनिमल्स। तो जो जानवर हैं उनकी खाने की आदतें कौन-कौन सी होती हैं वो जानेंगे। Some animals like crocodile, frog, turtle etcetera live both in water and on land. तो कुछ जो क्रोकोडाइल होते हैं, मगरमच्छ होते हैं, फ्रॉग मीन्स मेढक, तो वो कहाँ पर रहते हैं? वाटर मीन्स पानी में भी रहते हैं और लैंड मीन्स पृथ्वी पर भी रहते हैं, स्थल पर भी रहते हैं। These animals are called amphibians. तो इन्हें क्या कहते हैं? एम्फीबियंस कहते हैं, जो वाटर में भी रहें और स्थल पर भी रहें, स्थल वाले भाग पर भी, लैंड पर भी रहें, तो उन्हें क्या कहेंगे? एम्फीबियंस। नेक्स्ट है हार्बीवोरस। तो हार्बीवोरस क्या होते हैं? हार्बीवोरस मीन्स क्या होता है? शाकाहारी। तो ये इसकी डेफिनेशन देखेंगे। Herbivorous is an animals that eat plants and not meat. तो जो जानवर केवल क्या खाते हों? प्लांट्स खाते हों, पौधे खाते हों और पेड़, जो पेड़ पौधों से मिलने वाला भोजन खाते हों और मीट यानी मांस नहीं खाते हों, उन्हें क्या कहेंगे? हार्बीवोरस कहेंगे, शाकाहारी कहेंगे। नेक्स्ट है ह्यूमंस are not herbivorous. तो ह्यूमन बीइंग हार्बीवोरस नहीं होता, क्योंकि हम केवल जो प्लांट्स हैं उनसे मिलने वाला फूड ही नहीं खाते, हम एनिमल से मिलने वाला फूड भी खाते हैं, लाइक मिल्क और फ्लैश। तो ये सभी चीज़ें हम एनिमल से खाते हैं, तो केवल प्लांट की फूड नहीं खाते हैं, इसलिए हमें हार्बीवोरस नहीं कहते। Rather humans that choose not to eat meat are vegetarians. तो जो लोग यह चूज़ करते हैं कि वो मीट नहीं खाएंगे कभी भी, तो उन्हें हम वेजिटेरियन कहते हैं, शाकाहारी कहते हैं। Zebra, deer, cow etcetera are herbivorous. तो जेब्रा, डियर और काउ जो होते हैं, मीन्स गाय और हिरण, जेब्रा, ये सभी कैसे होते हैं? हार्बीवोरस होते हैं। ये केवल घास फूस और जो भी प्लांट से मिलने वाले फूड को ही खाते हैं। आपको पिक्चर्स भी दे रखी हैं। नेक्स्ट है कार्निवोरस। तो कार्निवोरस मीन्स क्या होता है? मांसाहारी। इसकी डेफिनेशन देखेंगे। The animals that kill and eat flesh of other animals are called carnivorous. तो जो दूसरे एनिमल को मारकर और, और उनका ईट आ, क्या करे, फ्लैश ईट करे, मीन्स उनका मांस खा जाए, ऐसे जानवर को क्या कहेंगे? कार्निवोरस एनिमल कहेंगे। ऐसे एनिमल कार्निवोरस होते हैं। Lion, wolf, tiger etcetera are carnivorous. तो लॉयन और वॉल्फ और टाइगर जो कि आपको पिक्चर में दिख रहे हैं, लॉयन, वॉल्फ, टाइगर, ये ये सभी क्या क्या हैं? कार्निवोरस हैं, मांसाहारी हैं। नेक्स्ट है animals like Vultures, jackals, hyenas, etc. eat flesh of the dead animals. We called them scav scavengers. तो हमने स्कैवेंजर्स ऊपर भी रीड किया था। जो हमारा स्कैवेंजर्स क्या होते हैं, जो दूसरे एनिमलों द्वारा, जो जानवरों द्वारा बचा खुचा जो फ्लैश छोड़ दिया जाता है, मांस छोड़ दिया जाता है, या फिर जो मरे हुए जानवर होते हैं उनका फ्लैश खाते हैं। ये खुद को, खुद का शिकार नहीं करते हैं, हंट नहीं करते हैं, बल्कि मरे हुए जानवरों को खा जाते हैं। नेक्स्ट है, इसमें आपको पिक्चर्स भी दिए हुए हैं, वल्चर, जैक, जैकल और हाइना। नेक्स्ट है ऑमनीवोरस। तो ऑमनीवोरस क्या होता है? An omnivorous is a kind of animals that eats either other animals और प्लांट्स। तो इसमें आ, कौन से जानवर आएंगे ऑमनीवोरस में? वह सभी जानवर आएंगे जो क्या खाते हों, एनिमल्स भी खाते हों और प्लांट्स भी खाते हों। मीन्स प्लांट से मिलने वाला भोजन भी और एनिमल्स को भी, फ्लैश ईटर भी हों। नेक्स्ट है बियर, रैट, मंकी, क्रो। तो ये सभी एग्जाम्पल दिए हुए हैं आर ऑमनीवोरस। तो ये कौन कौन? रैट, मंकी, क्रो और बियर। भालू, मंकी मीन्स बंदर और जो कौवा होता है क्रो, तो ये एग्जाम्पल हैं। Man is also an omnivorous, और मैन भी ऑमनीवोरस होता है। ह्यूमन बीइंग्स भी कैसे होते हैं? ऑमनीवोरस होते हैं। नेक्स्ट है फूड एंड प्लांट्स। तो भोजन और पौधे। तो जो प्लांट्स होते हैं वो अपना भोजन कैसे बनाते हैं, जैसा कि आपको पिक्चर्स में दिख रहा है, पिक्चर दी हुई है वैसे फोटोसिंथेसिस। तो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होती है प्लांट्स में भोजन बनाने की, ये हमें प्रोसेस बताई गई है, आपकी बुक में दिया हुआ है फोटोसिंथेसिस की जो भी प्रोसेस है। Plants are essential for maintaining the balance in nature. तो प्लांट्स किस लिए होते हैं, किस लिए आवश्यक होते हैं? ताकि जो नेचर है, प्रकृति है, उसमें बैलेंस बना रहे, मेंटेन करते हैं, वो बैलेंस मेंटेन करते हैं, हमारे नेचर को सुरक्षित रखते हैं। Green plants example those possessing chlorophyll manufacture their own food and give off oxygen in the process called photosynthesis. तो इस प्रोसेस में क्या होता है कि प्लांट्स अपने लिए क्लोरोफिल बनाते हैं और हमारे लिए ऑक्सीजन छोड़ते हैं। तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? फोटोसिंथेसिस कहते हैं। In which water and carbon dioxide are Combined by the energy of light. Plants are the ultimate source of food and metabolic energy for nearly all animals. तो सभी एनिमल्स के लिए, पाचन तंत्र के लिए, मेटाबॉलिक सिस्टम के लिए, एनर्जी के लिए जो प्लांट्स हैं वो बहुत ही ग्रेट सोर्स होते हैं। और वो अपना भोजन किस किस की हेल्प से बनाते हैं, किस क्या क्या चीज़ें चाहिए उन्हें, कार्बन डाइऑक्साइड, सनलाइट और वाटर, इसके प्रेजेंट में वो अपना फूड मेक करते हैं, बनाते हैं। नेक्स्ट है we need plants to keep the balance in nature. हमें जो प्लांट्स हैं वो उनकी आवश्यकता क्यों पड़ती है? ताकि हम प्रकृति को बैलेंस यानी कि व्यवस्थित रख सकें, बैलेंस बना के रख सकें। Like human beings plants and animals are also living things. तो जैसे कि एनिमल्स और ह्यूमन बीइंग लिविंग थिंग हैं, जीवित हैं, सजीव हैं, वैसे ही प्लांट्स भी सजीव होते हैं। They also need food, और उन्हें भी भोजन चाहिए होता है। They also need, भोजन की आवश्यकता होती है। Only green plants make their own food. जो ग्रीन प्लांट होते हैं वो खुद का भोजन बना पाते हैं, केवल वही बना पाते हैं। Only green plants. Green leaves of plants are called food factories. तो जो ग्रीन लीव्स होती हैं, हरी पत्तियां होती हैं, उन्हें क्या कहते हैं? फूड फैक्ट फूड फैक्ट्रीज कहा जाता है। Food for plants is prepared by green leaves through the process of photosynthesis. तो जो ग्रीन लीव्स होती हैं, हरी पत्तियां होती हैं, वो प्लांट्स के लिए फूड बनाती हैं, भोजन बनाती हैं। किस प्रोसेस के थ्रू? फोटोसिंथेसिस की through. The green greenness of the leaf is due to a green colored matter called chlorophyll. तो जिस वजह से जो पत्तियां हरी होती हैं उस मैटर को, उस पदार्थ को क्या कहते हैं? क्लोरोफिल कहते हैं। क्लोरोफिल की वजह से जो पत्तियां हैं वो हरे रंग की होती हैं। Leaves have many tiny pores on their back surface. तो बहुत छोटे छोटे छिद्र होते हैं उनके सरफेस पर, जो पीछे वाला बैक मीन्स पीछे वाला सरफेस होता है, उस पर बहुत छोटे छोटे टिनी सर आ, क्या होते हैं, छिद्र होते हैं। These tiny pores pores are called stomata, और इन्हें स्टोमेटा कहते हैं। The leaves take in carbon dioxide, और इनसे जो लीव्स होती हैं, पत्तियां होती हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड लेती हैं, टेक इन अंदर लेती हैं, एंड गिव आउट और बाहर छोड़ती हैं, give out oxygen with excess of water.
तो जो वाटर से एक्सेस की हुई होती है पानी से, उसकी ऑक्सीजन को छोड़ देती हैं थ्रू एटमॉस्फेयर। एटमॉस्फेयर मीन्स हमारा जो वायुमंडल है उसमें छोड़ देती हैं। नेक्स्ट है the leaves get water and dissolved minerals from soil through roots, stems and branches, carbon dioxide from air, lights from the sun and chlorophyll from themselves. तो इस तरीके से जो प्लांट होता है उसमें वाटर जब हम पानी डाल देते हैं वो लीव्स जो होती हैं पत्तियों को वाटर कहाँ से मिलता है, डिसॉल्व्ड मिनरल्स और मिनरल्स जो सॉइल से मिट्टी से मिलते हैं थ्रू रूट्स, रूट्स के माध्यम से जो जड़ें होती हैं उनके माध्यम से वो ये सभी चीज़ें मिनरल्स और वाटर लेती है। पत्तियाँ, स्टेम्स और जो स्टेम्स होते हैं तने होते हैं, एंड ब्रांचेस और जो बहुत सारी ब्रांचेस होती हैं उसकी। Carbon dioxide from air, lights from the sun and chlorophyll from themselves और इन सभी की हेल्प से वह अपना फूड मेक करती हैं। In the presence of all these food for the plants is prepared. तो इस ये सभी चीज़ों की प्रेजेंस में, उपस्थिति में जो प्लांट्स होते हैं, पौधे होते हैं, वो अपना भोजन बनाते हैं। In this process of preparing food minerals are converted into sugar and sugar into fats and proteins. तो ये सभी आ, किस चीज़ में चेंज हो जाते हैं फूड जब भी प्रोसेस प्रोसेस होती है, process of preparing food, minerals are convert किस में बदल जाते हैं, into sugar and sugar into fats. तो शुगर फैट में चेंज हो जाती है एंड प्रो और प्रोटीन में बदल जाती है। The prepared food is supply to different parts of the plants और जो डिफरेंट पार्ट होते हैं, अलग अलग भाग होते हैं प्लांट के, उसमें सप्लाई कर दिया जाता है। It makes the plants grow और इस वजह से प्लांट्स क्या होते हैं, बड़े होते हैं।
Let's know मोर में दिया हुआ है, हमारे पिंक बॉक्स हैं, उसमें क्या है? A plants has two main parts, the shoot and the root. तो कौन से मेन पार्ट होते हैं? Shoot and root. Roots वाला पार्ट कौन सा होता है? जो कि ग्राउंड के अंदर हो, और शूट्स वाला ग्राउंड के बाहर। देखते हैं, the shoots leaves above the soil and root, the roots leaves below the soil. तो जो शूट्स होता है वो मिट्टी के ऊपर जीवन जीता है, और रूट्स मीन्स जो हमारी पौधों की जड़ें होती हैं वो कहाँ पर होती हैं? ग्राउंड के अंदर, मिट्टी के अंदर दबी हुई होती हैं। The shoots is also known as stem और ट्रंक। तो शूट को किस, किस नाम से जाना जाता है? स्टेम और ट्रंक के, मीन्स तने, तना वाला जो भाग होता है ऑफ the plant, पौधे का ट्रंक और स्टेम भी कहा जाता है। It breeze bears branches, इसमें बहुत सारी ब्रांचेस होती हैं, लकड़ियाँ होती हैं, मीन्स डालियाँ होती हैं, लीव्स पत्तियाँ होती हैं, बड्स और फ्लावर्स और फ्रूट्स, और इस पर फ्लावर्स, पत्तियाँ और फल भी लगते हैं। Let's know more second वाला है, during photosynthesis carbon dioxide is used and oxygen is given out. तो फोटोसिंथेसिस की जो प्रोसेस होती है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्साइड को वह यूज़ कर लेते हैं और जो ऑक्सीजन होती है उसको लिव कर देते हैं, छोड़ देते हैं, गिव आउट कर देते हैं। नेक्स्ट है फूड फॉर एनिमल्स, मीन्स जानवरों के लिए भोजन। All animals are living things, तो सभी जानवर क्या होते हैं? सजीव होते हैं। They need food to grow and for various activities. तो अलग-अलग एक्टिविटीज़, अलग-अलग वर्क करने के लिए, कार्य करने के लिए सभी एनिमल को एनर्जी की आवश्यकता होती है और बड़ा होने के लिए, ग्रो करने के लिए भी फूड की, भोजन की आवश्यकता होती है। They can not make their own food. तो जो जिस तरीके से प्लांट्स अपना भोजन बना पाते हैं वैसे जो एनिमल्स होते हैं वो अपना फूड बना नहीं सकते हैं। They can not make their own food, they get food from plants और अदर एनिमल्स। तो उन्हें अपना भोजन कहाँ से लेना पड़ता है? प्लांट्स से लेना पड़ता है, पेड़ पौधों से लेना पड़ता है और दूसरे अदर एनिमल्स से लेना पड़ता है, दूसरे जानवरों से लेना पड़ता है। Animals more in search of food. तो ज़्यादातर सभी जो जानवर होते हैं वो अपने भोजन को खोजते रहते हैं, सर्च करते रहते हैं।
There are different kinds of animals, they eat different kinds of food in different ways. तो सभी अलग-अलग प्रकार के जानवर होते हैं और वे अलग-अलग प्रकार का भोजन करते हैं। Different kinds of food in different ways, और अलग-अलग तरीके से खाते हैं। Let's know मोर में क्या दिया हुआ है? Some wild animals like jackals, foxes, white vulture etcetera eat the remains of dead animals. तो ये मरे हुए जानवरों को खाते हैं, जैसे कि हमने पहले भी रीड कर चुके हैं कि कुछ एनिमल्स कैसे होते हैं जो कि मरे हुए जानवरों को और जो शिकार बच जाता है वो खाते हैं, उसे क्या कहते हैं? स्कैवेंजर्स कहा जाता है। स्कैवेंजर्स होते हैं ऐसे एनिमल्स। फ्रॉक्स एंड नेक्स्ट हमारा पैराग्राफ लास्ट पैराग्राफ है, इस पेज का लास्ट पैराग्राफ है। Frogs and lizard catch their preys with their sticky tongue. तो वो अपनी टंग से, स्टिकी टंग होती है उससे अपने फूड को कैच करते हैं, पकड़ते हैं। एंड शो स्वेलो देम, और उसको ऐसा का ऐसा खा जाते हैं। स्वेलो मीन्स ऐसा का ऐसा निगल जाना, निगलना मीन्स स्वेलो होता है। Swallow them. Pythons swallow big animals. तो जो पाइथॉन्स होते हैं वो बहुत बड़े बड़े एनिमल्स को निगल जाते हैं। By spreading, spreading their jaws in size. तो उनकी जो मुंह का साइज होता है वो बड़ा होता है। They do not cut और teeth their preys because they do not have such type of teeth. तो उनके पास अलग-अलग प्रकार के उन्हें चबाने के लिए टीथ नहीं होते हैं, इसलिए वो क्या करते हैं, निगल जाते हैं अपने खाना को। They use their teeth for holding their preys. वो केवल अपने जो भी शिकार होते हैं उनको पकड़ने के लिए, होल्डिंग के लिए यूज़ करते हैं अपने दांतों का। एंड टू पुश, और दबाने के लिए the food into their stomach, उनके पेट में चला जाए इसलिए वह उसका यूज़ करते हैं टीथ का। और स्वेलो कर देते हैं मीन्स उनको निगल जाते हैं, ना कि उसको चबाते हैं। नेक्स्ट है some animals suck milk from their mother. तो कुछ लोग, कुछ जो एनिमल होते हैं वो अपनी माँ का दूध पीते हैं, सक करते हैं। सक मीन्स चूसना या पीना। ओके, नेक्स्ट है babies babies of dogs. Dogs के जो बेबी होते हैं छोटे छोटे, कैट्स, पिग्स, काउस, तो इन सभी के छोटे छोटे जो बेबीज होते हैं, buffalo etcetera, suck milk from their mother, अपनी माँ का दूध पीते हैं। नेक्स्ट है some animals have no teeth to eat solid food. तो कुछ एनिमल के पास सॉलिड फूड मीन्स कठोर ठोस भोजन खाने के लिए टीथ नहीं होते हैं। They suck their food in liquid from form. तो वो अपना फूड कैसे लेते हैं? लिक्विड फॉर्म में लेते हैं और क्या करते हैं, चूसते हैं। तो उन्हें लिक्विड फॉर्म में चाहिए। The leech sucks the blood on animals. तो जो लीच होती हैं वो चूसती हैं एनिमल का जो ब्लड होता है, खून होता है, उसे सक करती हैं। नेक्स्ट है the louse and the bed bugs also suck blood from their hosts. तो वो भी अपने जो बेड बग्स होती हैं वो भी क्या करती हैं, सक करती हैं, चूसती हैं। नेक्स्ट है a mosquito has a sharp hole hollow tube. तो मॉस्क्यूटो मच्छर के पास बहुत ही शार्प मीन्स बहुत ही नुकीली हॉलो ट्यूब होती है इन इट्स माउथ, उसके मुंह में। It stab us with this, और इसके इससे हमें जो हमारी स्किन होती है उसमें चुभा देता है। Stab us with this and suck blood in the same way as we drink cold drink using a straw pipe. तो स्ट्रॉ पाइप की तरह हम किस जो कोल्ड ड्रिंक वगैरह होती हैं, जूसेस होते हैं, उन्हें हम पीते हैं, वैसे ही वो हमारा ब्लड चूस लेते हैं। Butterflies suck nectar from flowers through a long hollow tube. तो जो बटरफ्लाई की लॉन्ग हॉलो ट्यूब होती है उससे वह फ्लावर्स का रस जो नेक्टर होता है उसे चूस लेती हैं। Spiders gets food with the help of traps. Spiders make a bed of web to traps insects. तो वह जाल बनाती है इंसेक्ट्स के लिए, वेब टू ट्रैप और ट्रैप बनाती है, जिससे कि जो छोटे छोटे इंसेक्ट होते हैं, कीड़े मकोड़े होते हैं, वो फंस जाते हैं। It can catch, और उनको वो पकड़ लेती है इंसेक्ट्स बिगर दैन इटसेल्फ, और वो उनको पकड़ लेती है। The नेक्स्ट है the earthworm feed on soil and dead plants. तो जो अर्थवॉर्म होते हैं वो मरे हुए प्लांट्स को खा जाते हैं और मिट्टी को खाते हैं। अर्थवॉर्म मीन्स केंचुए। नेक्स्ट है फूड चेन। फूड चेन के बारे में दिया हुआ है। फूड चेन की प्रोसेस क्या होती है, food chain of different animals, आपको पिक्चर्स भी दी हुई है। तो इसमें देखेंगे हम, thus animals either eat plants directly और they eat the flesh of animals, they eat plants. So animals depend directly or indirectly on plants. Therefore all food chain end with plants. तो फूड चेन की प्रोसेस क्या होती है कि जो एनिमल्स डायरेक्टली डिपेंड होते हैं प्लांट्स पर, प्लांट्स पौधे खाते हैं, घास खाते हैं, तो वो तो डिपेंड हैं ही, लेकिन जो फ्लैश ईटर हैं वो भी किसको खाते हैं, जो कि प्लांट ईटर हैं। तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली सभी किस पर डिपेंड है, प्लांट्स पर डिपेंड हैं। तो फूड चेन का एंड भी कहाँ पर होता है, प्लांट्स पर होता है। तो ये आपका चैप्टर कंप्लीट होता है। आपका सेवन चैप्टर था food for plants and animals. अब नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी एक्सरसाइज एंड रिवाइज कंप्लीट करेंगे। Thank you for listening.